हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार एंड welcome to समाधान। तो साथियों, उम्मीद है कि आप सब अच्छे होंगे और तैयारी आपकी बेहतरीन तरीके से चल रही होगी। Bihar CGL exam admit card update, साथियों एक नया अपडेट है एग्जाम admit card के बारे में। आप सबको पता है साथियों कि अभी एग्जामिनेशन में आज ग्यारह तारीख ख़त्म हो चुका है और ऐसे में तेईस और चौबीस का एग्जामिनेशन जो आयोग की तरफ से डेट निर्धारित है, लेकिन इसके रिगार्डिंग admit card से कोई अपडेट साइट के ऊपर नहीं मिल रहा है। तो आज जो एक अपडेट आया है साथियों, उसको चलिए हम लोग देखते हैं। उसके बाद आप ये कंफर्म कर पाएंगे कि अब एग्जामिनेशन को लेकर क्या होगा और अभी क्या चल रहा है एग्जामिनेशन को लेकर के। तो यहाँ पे साथियों मैं आपको दिखा दूँ कि ये आज का न्यूज़पेपर है और आप इसको ऑथेंसिटी की बात करें न्यूज़ की, तो ये आप दैनिक जागरण का अगर आप पटना संस्करण पेपर में देखेंगे तो ये आपको न्यूज़ मिल जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं इकतालीस हज़ार सात सौ नब्बे मतदान कर्मियों का प्रशिक्षण शुरू। अब ये आप सोचेंगे कि ये न्यूज़ क्यों दिखा रहा हूँ मैं, क्योंकि ये मतदान कर्मी आखिर होते कौन हैं। तो ये आपके इसमें टीचर भी शामिल होते हैं मतदान कर्मी में, और वही टीचर आपका एग्जामिनेशन भी कराएंगे। और जो पहला चरण का चुनाव है आपका अठारह दिसंबर को है, दूसरा अट्ठाईस दिसंबर को। और ऐसे में अठारह दिसंबर चुनाव है, लेकिन यहाँ पे देखेंगे तो चुनाव जो मतगणना कर्मी है इनका प्रशिक्षण शुरू हो चुका है, यानी आज से ही ये लोग लग चुके हैं। यहाँ पे देखेंगे न्यूज़ को, राज्य निर्वाचन आयोग ने पहले चरण के नगर निकाय चुनाव को लेकर शनिवार से मतदान कर्मियों का प्रशिक्षण शुरू कर दिया है, यानी कल से ही, मैं आज बता रहा हूँ कि कल से ही ये प्रशिक्षण शुरू हो चुका है। सोमवार तक पहले चरण में लगाए जाने वाले इकतालीस हज़ार सात सौ नब्बे मतदान कर्मियों की आयोग प्रशिक्षण देगा। इसमें मतदान कर्मियों के अलावा polling magistrate, micro observer, patrolling magistrate एवं कलेक्शन पार्टी को प्रशिक्षण दिया जाएगा। इसके अलावा मतगणना के लिए मतगणना पर्यवेक्षक, मतगणना सहायक और मतगणना माइक्रो ऑब्जर्वर का भी प्रशिक्षण शुरू हो गया है। गौरतलब है कि राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा पहला चरण का मतदान 18 दिसंबर को कराया जाएगा। इसकी मतगणना 20 दिसंबर को होगी। पहले चरण में राज्य के सैंतीस जिलों में मतदान होगा। इसमें एक सौ छप्पन निकायों में इस जिसमें अड़सठ नगर परिषद और अट्ठासी नगर पंचायत है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि बूथ कितना बनाया गया है, ये सब बताया गया है। और इनका प्रशिक्षण अभी अठारह चुनाव है और दस तारीख से ही प्रशिक्षण शुरू हो चुका है, यानी देख सकते हैं कि आठ दिन पहले से ही। और इसका जो मतगणना होगा बीस दिसंबर को होगा, यानी इसके बाद ही जो सेकंड चरण का चुनाव है उसमें मतदान कर्मी अब भाग लेंगे। तो ऐसा है कि उसमें भी प्रशिक्षण दिया जाएगा कर्मियों को। तो मान के चलिए कि इसमें आठ दिन पहले दिया गया है, तो उसमें भी तो जो कर्मी है उनको भी प्रशिक्षण देना है, तो उसमें भी हो सकता है कि तेईस और चौबीस को प्रशिक्षण लग जाए। और जो सात तारीख को एसएससी का नोटिस आया था कि हम admit card जल्द ही अपडेट कर देंगे, तो आखिर ये वेट क्यों कर रहा है? तो अब कहीं ना कहीं साथियों, अब ये खबर जितनी भी सच हो, लेकिन अब ये लग रहा है कि एग्जामिनेशन आपका हो सकता है कि पोस्टपोन्ड हो जाए। लेकिन अभी आप लोग तैयारी उसी को देख में करते रहिए, जो तेईस और चौबीस हो उसी को ध्यान में रखते हुए, क्योंकि अभी दो से तीन दिनों हमको वेट करना होगा कि admit card से रिलेटेड कोई अपडेट आता है कि नहीं। हालांकि एसएससी को यहाँ पे क्लियर करना चाहिए कि अब बिल्कुल आपका नोट जो एग्जाम होगा तो admit card आएगा, और नहीं भी होगा तो उनको अपडेट कर देना चाहिए ताकि जो भी छात्र है वो परेशान ना हो।
और जहाँ तक उम्मीद की जाए अब एग्ज़ाम फिर से एक बार टलने की उम्मीद बढ़ गई है। तो यही अपडेट था आज के न्यूज़पेपर में, आप लोग जाकर देख सकते हैं वहाँ पे। और अभी साइट पर कोई अपडेट नहीं है एसएससी की तरफ से, तो यही अपडेट है अभी फ़िलहाल। तो तैयारी अपना करते रहिए। अब एग्जामिनेशन जो भी हो, हो सकता है कि डिले हो तो उसका भी अपडेट आएगा। तो इसके लिए चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और जल्द ही मिलते हैं नए अपडेट में। तब तक के लिए चैनल पर बने रहें। धन्यवाद।